मधुबनी जिला के बिस्वी में आज प्रदेश भाजपा अध्यक्ष समराठ चौधरी का हार्दिक अभिनंदन किया गया समराठ चौधरी केविटी से धेपुरा पहुचकर सर्व प्रथम दुर्गा मंदिर में जाकर माता की दर्शन पूजन किया यहाँ पर कुश्वाह समाज के लोगों ने उन्हें मखाना की माला एवं पाग चादर से स्वागत किया देपुरा पहुचते ही यहाँ पर पहले से पाटी कारे करता उपस्थित थे जहां से हजारों कारे करता आयो गगन भेदी नारों लगाते हुए 10 किलो मिटर दूरी तैकर विस्वी पहुचे जहां विद्यापती टू उच्विद्याले के मैदान में आयोजित अभिनंदन समारों एवं जनसभा में भाजपा के प्रदेश अध्यक समराज शौधरी उपस्थित हुए एवं जनसभा को संबोधित किया विद्यापती की जनमस्थली पर भाजपा प्रदेश अध्यक समराज शौधरी को मिथला परंपरागत के अनुसार पाग डोपटा फूल के मालाव से सांसर डॉक्टर अशौक कुमार यादो एवं विधायक हरीभूशन ठाकुर बचौल ने जोरदार स्वागत किया कारेक्रम को संबोधित करते वे भाजपा प्रदेश अध्यक शौधरी ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के कारेकाल को एतिहासिक कारे बताया उन्होंने कहा कि इन नौ वर्सों में भारतिय राजनीतिक और देश के विकास में कई महत्वपूर्ण परिवर्तक हुए है ऐसे में कोई भी परवार नहीं है जिस तक केंद्र सरकार की योजना नहीं पहुची हो यशास्वी प्रधान मंत्री मोदी ने गरीब शोसित वंचित पीडित दलीद व आदिवासी वर्गी के उठान हेतु हर घर सचाले प्रधान मंत्री आवास हर व्यक्ति को वैक्सीन कोरोना काल में उन्होंने 80 करोर लोगों को मुफ्त में आनास दिया मुफ्त में वैक्सीन दिया कोरोना काल में गरीब भूखा न रहे अंतिता उनके जन्धन खाते में मदद के रूप में पैसे भेजे और ऐसे बहुत सारे जन कल्यान काड़ी योजनाए है जिनका सीधा लाब जन्ता को मिल रहा है प्रधार मंद्री ने नौबर्सों से देश की तस्वीर और तकदीर बदलने का काम किया है उन्होंने कहा कि महागडवन्धन की सरकार में अपरादियों और भ्रष्टचारियों का पोल बाला हो तो जन्ध सरोकार के मुद्दे स्वतह गौन हो जाते है ये सरकार पूरी भ्रष्टचारियों को सरक्षन दे रही है नितीश बाबु और उनकी भ्रष्ट मंदली जन्ता की गाड़ी कमाई का दोहन करने में लगी हुई है शासन और प्रशासन के अस्तर पर भी ये सरकार पूरी तरह फेल है पूरारी मोहन जा जाले के जिवेश मिश्रा दर्भंगा के संजय सरावगी अरून शंकर मल्सी घनश्याम ठाकुर रामप्रीत पास्वान जिलाध्यक्ष शंकर जा पूर्व विधान पारशद अर्जुन सहनी दर्भंगा जिलाध्यक्ष जीवच्ष सहनी राजकिशोर जिन्द्र यादाओं ने किया परवुवस्य राम को अस्तापिट कर दिया साथियो अब हमारी बारी है भाजपा की बिहार में सरकार बनाओ यहां भी भब सीता मया की मंदिल बनाने का काम हम लोग करेंगे बार सीता को साफिक करेंगे उत्तर प्रदेश के सरकार ने योगी जी ने बगराम मंदिर को साफिक करने का काम किया साथ अब पर्तिक है और सब्सक्राइब पर समझ उपर पार्टी की सरकार बनाओं और मैं तो कहता हूं हमारे जो मंडल अध्यक्षा है करें जो संकर जादी बैटे हैं हमारे मंडल जिनाध्यक्षा है हमारे प्रदेश से उपात्यक्ष है ये लोग इतना काम मंडल अद्धक से कराते हैं कि उनको यदि हम दीप्ती कलक्टर का परिच्छा यदि पहले ही पारपड़े होते इतना तू दीप्ती कलक्टर होगे कि बिहार में भाजपा का कोई मंडल अद्धक बिहार का मुकमंत्री बनेगा गारेंटी देता हूं नितीज कुमार से दस कुनाचा मुकमंत्री होगा एक दम बिहार को पराएगा और बिहार के संब्रवी की चिलता करेगा अभी तो बिहार को बदलना है साथियों बिहार में हुआ क्या एक मेडिकल कॉलेज मिकिस कुमार बनाते हैं पूरा धिनोरा पिष्टे का काम कोई कर रहा है उसका नाम है नरेन मोदी कुछा नरेन मोदी जी लगाता इस देश में चीजों को बढ़ा रहे हैं साथ है आज आप टेंट के तीचे बैटे हैं और आप सोचिए जब इस देश में नरेन मोदी जी ने ताई किया कि 2018 तक हम सभी गाओं में विजली पहुचाने का काम करेंगे और 2020 तक टाई किया एक एक घर तक विजली पहुचाने का काम करेंगे इक ए घर तक सोचाले पहुचाने का कम करें, वो सी पर सिद नरंद्रमोधी की सरकार देती है साथ को ठानने के लिए समराग चौधरी जी आप आगे बढ़िये, जान लगा देंगे, धिहार को ठाली करा कर रहेंगे और डंके की चोट पर आपकी अदालत में इमांदारी पुर्वक बताना चाहता हूँ कि 24 में तो नरंद्र मोदी को 40 की 40 सीट देंगे और 25 में डंके की चोट पर भारतिय जनता पार्टी की सरकार बिहार में बनाएंगे यही कहने आप सभी लोगों के बीच आए थे आप सभी को पुना है एक बार पराम करते हुए मैं अपनी वाली को बिराम देना चाहता हूँ एक बार फिर मेरे साथ जोड़ सेनारा लगाईए बंदे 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 बंदे